जी कहता है कि एक स्क्वायर जो है उसका पेरीमीटर 44 है और एक रेक्टेंगल जो है उसका पेरीमीटर भी 44 है, दोनों इक्वल है। और जो रेक्टेंगल की लेंथ है वो पाँच सेंटीमीटर ज़्यादा है इससे जो स्क्वायर है उसकी साइड से। तो बताओ जी हमें सम फाइंड करना है दोनों के एरियाज का, बिल्कुल सिंपल है। देखो मैं स्क्वायर बनाता हूँ यहाँ पे, ये आ गया जी स्क्वायर और एक बनाते हैं रेक्टेंगल, ये आ गया रेक्टेंगल, दोनों के पेरीमीटर इक्वल है। अगर स्क्वायर का जो पेरीमीटर होता है वो होता है फोर ए, उसका वैल्यू दिया हुआ हमारे पास फोर्टी फोर, तो जी ए का वैल्यू जो है वो हमारे पास आ गया इलेवन। तो अगर एरिया निकालना हो तो ए स्क्वायर जो आया है वो आ जाएगा इलेवन इंटू इलेवन, मतलब कि स्क्वायर का एरिया तो आ गया वन ट्वेंटी वन। अब आता है रेक्टेंगल की बारी। रेक्टेंगल का जो पेरीमीटर है वो होता है जी हमारे पास two L plus B, length plus breadth, ये आ गया। पेरीमीटर है फोर्टी फोर और ये आ गया टू, और इसका जो लेंथ है, लेंथ बोला हुआ था जी हमारे पास वो इलेवन जो है उससे फाइव ज्यादा है, मतलब कि लेंथ आ गया हमारे पास सिक्सटीन। अब ब्रेथ निकाल लेते हैं, ब्रेथ कैसे आएगी, टू से फोर्टी फोर कैंसिल हो गया तो ये आ जाएगा twenty two is equal to sixteen plus B आ जाएगा। और अगर मैं बी को सॉल्व करना चाहूँ तो सिक्सटीन में से, सॉरी सिक्सटीन दूसरी साइड जाके माइनस हो जाएगा, ट्वेंटी टू में से सिक्सटीन माइनस कर दिया तो ये आ गया सिक्स। अब एरिया निकालना है तो एरिया होता है लेंथ इंटू ब्रेथ, लेंथ आ गई हमारे पास सिक्सटीन और ब्रेथ आ गई सिक्स, दोनों को मल्टीप्लाई करके आ गया नाइन्टी सिक्स। अब देखो यहाँ पे आ रहा है वन ट्वेंटी वन और यहाँ पे आ रहा है नाइन्टी सिक्स, दोनों को अगर ऐड कर दिया जाए one twenty one plus ninety six तो जी हमारा आंसर जो है वो आ जाएगा टू हंड्रेड सेवनटीन। ये हमारे पास एरिया आ गया। कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन है फोर्थ वाला।